आज हम बनाएंगे साबुदाना खिछडी हम ले रहे हैं सच्चा साबु साबुदाना एक कप साबुदाने को रेड़ कप पानी में तीन घंटे के लिए भिगो लेजिए दो तेबल स्पून गी गरम करें इसमें एक छोटा चमच जीरा डाल कर चटकाएं अब इसमें एक छोटा चमच बारीक कटा अग्रक एक छोटी चमच बारीक कटी हरीमेच डाल कर अच्छे से बूने इसमें एक कप उबला हुआ कटा अलू डाल के दो मिनट अच्छे से बूने स्वाद अनुसार नमक डाले अब भीगा हुआ साबू दाना डाल कर इसमें अच्छे से मिलाएं अब आधा कप पिसी हुई बूनी मुफली डाले और अच्छे से चलाएं आधा कप ताजे हरे धनिये की पत्ती डाले और मिलाते हुई पकाएं इसे हमें दस मिनट के लिए मध्यम आच पर पकाना है साबू दाने की किचडी बन कर तयार है इसे गरम गरम परोसे सच्चा साबू का एकड़म खिला खिला साबू दाना बन कर तयार है